Hello everyone, welcome to my channel Kwik Fix India. मेरा नाम है रवि चंदाराना। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो बाइक्स के टायर्स होते हैं, जो Redial टायर्स होते हैं, स्टील बेल्टेड Redial टायर्स होते हैं, उसके अंदर अगर Puncture होता है तो उसे कैसा रिपेयर करना चाहिए। तो आप जाते हो दोस्तों Puncture वालों के पास में, Puncture वालों को बोलते हैं Puncture repair कर दे, वो कोई भी प्लग्स उठा के उसके पास जो अवेलेबल है वो यूज करके आपका Puncture repair कर देता है। आप पीस ऑफ माइंड होके घर पे जाते हो। अगर वो Puncture लीक होता है तो क्या क्या ऑप्शंस आपके पास बचे हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन से टाइप के प्लग यूज करने हैं और वो अगर Puncture आपका लीक होता है तो आप उसे कैसे और रिवाइव कर सकते हैं टायर को। आज के तारीख में दोस्तों टायर मिलना काफी मुश्किल हो चुका है, आपको भी टायर को बचाना है तो इस वीडियो में हम लोग सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। तो काफी मजेदार रहने वाला है वीडियो, वीडियो को एंड तक देखिए, सारी चीजें आपको सीखने मिलेंगी। जरूरी नहीं है ये आप ही को रिपेयर करना है, बट आपको नॉलेज रहेगा तो आप उसे गाइड कर पाओगे। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो चालू करने के पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करते तो हमारा इंस्टाग्राम आईडी है Kwik Fix India, जहां पे हम लोग Bike रिलेटेड, कार रिलेटेड काफी स्टोरीज और नॉलेज शेयर करते रहते हैं, तो वहां पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले समझते हैं दोस्तों Puncture. Puncture में एक खिला जाता है या कोई शार्प ऑब्जेक्ट गया है, Puncture गया है, कितना मोटा Puncture है उसे भी अपने को पहले आइडेंटिफाई करना है। तो पहले दोस्तों समझते हैं प्लग्स जब Puncture repair करने में क्या-क्या चीजों का इस्तेमाल होता है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सक रहे हैं ये दो टाइप की अलग-अलग रस्सी है, ये है थोड़ी मोटी रस्सी और ये है थोड़ी पतली रस्सी, जिसे हम प्लग भी कहते हैं। ये देखो ये कितना मोटा प्लग है और ये कितना पतला है। अभी इसको डबल करके डालोगे आप तो कितना बड़ा होल करना पड़ेगा, और इसको डबल करके डालोगे तो कितना बड़ा होल करना पड़ेगा। ये यूज होता है Puncture repair के लिए। तो जब भी आप Puncture repair करने जाते हो, आ, एक कार का होता है और एक Bike का होता है। तो Bike में बेसिकली स्टील बेल्टेड Redial में अंदर स्टील कॉर्ड्स होते हैं, और स्टील कॉर्ड्स जो होते हैं वो अंदर जब खीला जाता है तो आ, पतला सा होल करता है। तो काफी टाइम जैसा आपको नॉलेज नहीं है, आप जाते हो Puncture वाले के पास में, वो कार का Puncture repair का प्लग यूज करता है जो रस्सी मोटी वाली, और उससे क्या करता है वो आपके छोटे होल को वो बड़ा होल करता है आ, वो शार्प ऑब्जेक्ट के मदद से, और बड़ा होल करने के बाद में वो प्लग डबल करके डालता है। तो जहां पे आ, आपका छोटा प्लग यूज करना चाहिए वहां पे आप आ, वो यूज कर रहा है बड़ा प्लग। तो होल बड़ा करने के लिए यूजुअली ये लोग शार्प ऑब्जेक्ट का यूज करके उसको गोल गोल घुमाते हैं, तो कहीं ना कहीं वो होल बड़ा करते वक्त अंदर में स्टील कॉर्ड्स टूटते हैं। अगर ज्यादा स्टील कॉर्ड टूटने से जब आप स्पीड पे गाड़ी चलाते हो, कहीं ना कहीं वो जो वायर्स होते हैं वो अंदर घूमने को ट्राई करते हैं और आपका Puncture और अलग-अलग जगह पे नए-नए Puncture क्रिएट करते हैं। तो बहुत से बाइकर ने एक्सपीरियंस किया होगा कि एक Puncture बनाने के बाद में उनका और एक लीक हुआ, एकदम बारीक बारीक हवा आता है कहीं ना कहीं से, तो वो रिपेयर करने के बाद में और तीसरा Puncture आता है। तो ये जब स्टील कॉर्ड्स टूटते हैं अंदर में तो कहीं ना कहीं Puncture अंदर के अंदर ही हवा घूमना चालू होता है स्टील कॉर्ड्स में से। तो उस टाइम पे हम लोग रिकमेंड करते हैं कि आप टायर को चेंज कर दो, क्योंकि टायर के बेल्ट्स अंदर के टूट चुके हैं, उसमें गैप आ चुकी है, उसके अंदर से हवा लीक हो रही है।
अब मान लो बहुत से बार ऐसा होता है कि आप कम हवा में गाड़ी चला रहे हो आ, या फिर आपके आ, उसने बराबर से Puncture repair नहीं किया है तो कहीं ना कहीं वो Puncture लीक होता है। तो लीक होने के बाद में आपको ऑप्शन क्या बचा है, मतलब काफ़ी महंगे टायर्स है, तो छोटा अगर प्लग डालोगे अगर वो लीक होता है तो कहीं ना कहीं हम लोग ये बड़ा प्लग जो ये दिख रहा है आपको उसको यूज कर सकते हो। तो पहले हमारा ऑप्शन रहना चाहिए छोटा प्लग यूज करने का। तो ये जो छोटा प्लग है ये आपने यूज करना है फर्स्ट टाइम। मान लो अगर दूसरी बार Puncture लीक होता है तो पहले हम लोग वापस वो प्लग डाल के ट्राई करना चाहिए। अगर वो नहीं हो रहा है तो हम यूज करेंगे बड़ा प्लग का। अगर बड़ा प्लग दोस्तों ये भी लीक होता है, मोस्टली Puncture कब लीक होते हैं, जब आप एयर प्रेशर कम में चलाते हो या टायर सूख गया है आपका, या वो Puncture काफी पुराना रिपेयर हुआ है, उसके अंदर जो लुब्रिकेशन होता है वो खत्म हो गया है, उसकी वजह से भी लीक होता है। तो काफी रीजंस होते हैं Puncture लीक होने के।
यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो एक Puncture के ऊपर एक दूसरा Puncture बना है। तो जब भी ये Puncture लीक होता है तो क्या करते हैं, वो दूसरा Puncture का एक किट वापस डाल देते हैं और होल को बड़ा कर देते हैं। ये सबसे रॉन्ग Method है। Puncture के ऊपर कभी Puncture को नहीं बनाना है। मान लो अगर आपका ये पतला रस्सी है तो ये इसको निकाल लो वापस और उसके जगह दूसरा डाल दो। अगर आप Puncture के ऊपर Puncture बनाओगे तो कहीं ना कहीं होल जो है वो बड़ा होगा। ये देखो, ये Puncture के ऊपर Puncture यहाँ बनाया है, तो यहाँ पे पतला रस्सी डाला था, तो अभी मान लो अगर ये लीक हुआ है तो इसको निकाल के मोटा रस्सी डालना चाहिए था। तो यहाँ पे क्या किया उन्होंने कि और एक Puncture का रस्सी डाल दिया, विच इज नॉट रिकमेंडेड, क्योंकि ये भी फ्यूचर में जाके वापस लीक होने के बहुत चांसेस होते हैं, क्योंकि गैप क्रिएट होता है इसके बीच में, और जब भी आपका एयर प्रेशर कम रहेगा आप चलाओगे तो कहीं ना कहीं लीक होगा।
लेकिन हम लोग यहाँ पे ट्राई करेंगे टायर को रिवाइव कैसे करें। तो दोस्तों अगर बड़ा प्लग आपका लीक हो रहा है तो कहीं ना कहीं हम लोग यूज कर सकते हैं यहाँ पे Mashroom Patch का। ये देखो, ये है Mashroom Patch. ये मोस्टली देखो क्या होता है, Bike के जो Redial टायर्स होते हैं उसके अंदर अंदर में रबर जो होता है वो काफी कम होता है, तो 99% ये सक्सेसफुल होना चाहिए Mashroom Patch, बट 1% ऐसा चांस होता है कि प्रॉपरली रिपेयर नहीं किया है या प्रॉपरली उसको फिट नहीं किया है या रबर ज़्यादा घस गया है या टायर पुराना हो चुका है, उसकी वजह से भी लीक हो सकता है। तो बहुत से बार चांसेस, अगर बहुत ज़्यादा बड़ा होल है तो भी आपका मशरूम प्लग सपोर्ट नहीं करेगा। तो मशरूम में भी अलग-अलग टाइप के पैच आते हैं। ये देखो, ये छोटा पैच है मशरूम का, ये मोटा है। ये देखो यहाँ पे ये छोटा और मोटा, ये दो अलग-अलग चीज दिख रही है आपको। तो ये दोनों चीज का अलग-अलग है। तो छोटा होल है तो ये यूज करना है, बड़ा होल है तो ये यूज करना है।
ब्लू निकल जाता है, ये पूरा अंदर से बनाना होता है, अंदर से जाते इसको खींच के यहाँ से इसको कट करते हैं। तो Mashroom Patch दोस्तों कुछ ऐसा दिखता है, ये अंदर से इसको प्रॉपर यहाँ से रबर का शटर करते हैं और इसको अंदर से डाल के बाहर से निकालते हैं। तो ये देखो अंदर का पोर्शन ऐसा दिख रहा है, और बाहर से मैं आपको दिखाता हूँ। देखो ये यहाँ पे देखो, ये बाहर से कुछ ऐसा दिखता है दोस्तों। तो इससे पूरा लाइफ मिलेगा आपको टायर का।
और यहाँ से इसको कट कर दिया था।
तो दोस्तों आ, सिंपल रिकैप करते हैं इस वीडियो का। आपको पहले ऑप्शन है पतला प्लग यूज करने का, जो Bike के लिए यूजुअली हम लोग रिकमेंड करते हैं। इवन आप उसको कार में भी यूज कर सकते हो। बड़ा प्लग, जब आपका छोटा प्लग लीक होता है तो आप इस बड़े प्लग का यूज कर सकते हो। ये बड़ा रस्सी, जो मोटा रस्सी है, उसको बाद में यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर बड़ा प्लग आपका लीक हो रहा है तो कहीं ना कहीं हम लोग यूज कर सकते हैं यहाँ पे Mashroom Patch का। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है दोस्तों तो प्लीज लाइक कर देना। आपके कोई भी सुझाव है या आपके कोई भी क्वेरीज है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिए, मैं ट्राई करूंगा उसे आंसर करने के लिए। Rider please wear helmet, driver please wear seat belt, keep the road clean, keep the road safe, keep the city clean. Thank you.